हाई कैसे हैं सब लोग आज हम आपके क्लास 7 के आरे सक्डवाल के चैप्टर 7 भी यह स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही इंट्रेस्टिंग और मज़दार चैप्टर है क्या है लीनियर एक्योशन इन वन भेर एको तो इसमें क्या है स्टेट्मेंट को समझना है संट संटेंस को समझ करके संटेंस क्या कर रहा है उसके कोडिंग हमको लीनियर एक्योशन बनाना है और सॉल्व करना है चलिए इस मज़दार चैप्टर की सुरुआत करते हैं इस एक्सरसाइज के पहले कुस्तन से तो क्या कह रहा है कोई नंबर है जो क्या है ट्वाइस घड करता है तो लेट चनि हो पिशक करना नंबर गार्ण कर भी एक्स जली एक्स अगर कोई नंबर मों एक्स मानते हैं तो अब आप से आप जान गए होंगे जानते हैं कि आप क्या करना है एक्स का वैलू निकालना है कि क्या एक्स का वैलू गाज उसको टू टैंस मुटिप्लाइ करके जाके उसके सेवें लेश करेंगे तवा ऋटीफाइ स्यल्की वाभी बाला जाइब तो ऑफसेवें 12 डूर्टी सेंगे तुब एक्स का वैलू क्या लिख लब चो एक्सिपल टू शिक्स यानि 26 वो नंबर है जिसको आप टू टाइम्स मल्टिप्लाइब करेंगे दो गुना होगा यानि 26 का दो गुना टू टाइम्स एड उसमें से आप 7 7 को आप मल्टी सब्ट्रेक्ट करेंगे तो क्या होगा फो होगा फिप्टी टू में सेवन हम लेज्ट करेंगे तो क्या आप फ्टी फाइब लेखिया आ गया तो इस दिन बाकिकी जो भी शवाल है हम लोग सिसी धंसे करेंगे चलेंगे आब हूँ लोग दूसरे को सब्सक्री देखते हैं कि सगेंट को सनबेखिए फ्राइस नंबर कुछ नमबर है वह नहीं थाएंड जोड़ा गया तो सेंड प्रोंसें जैसे हम उसे लिखे लिखेंगे लेट दर नमबर कि इनक्रीज बाइब कितना मिलता है 48 रटाइस यूसतेल विशन करेंगे एटसे democr و University सब्सक्राइब कर देखते हैं चलिए को सब्सक्राइब कर देखते हैं क्या कर देखते हैं कि 4 4 added to twice a number आप आप समझ गहेंगे जबी कह दिया twice a number यानि कोई नमबर है एक्स और वह twice है यानि टू एक्स है लेट दा नमबर भी एक्स चलिए कोई नमबर एक्स है क्या कहा है twice a number यानि वह नमबर क्या हो गया है टू एक्स टू एक्स टू एक्स अब क्या करा कि यह तब आपको क्या मिलता है तब आपको फ्रेक्शन फाइल करना इसका फ्रेक्शन क्या होगा अब दूसरे नमबर के दिमाग में बिठा लीजिए जहां भी देखिए एक सिंगल नमबर के साथ एक फ्रेक्शनल नमबर चाहे वो उसका सांट पलस हो या माइनस हो वहां आपको क्राक क्या करना है दूसरे नंबर के denominator से इसको क्या करना है multiply कर देना है यानि 26 minus का sign है minus यह 5 for the 20 कर देंगे और दोनों का by क्या हो जाएगा divide by 5 2x कर दो 26 में से 20 गया तो क्या हो गया 6 by 5 6 by 5 चली तो x is called 2 क्या हो जाएगा तो क्या निकला हमारा क्या है 3 by 5 है यह हमारा एंसर हो गया अब हम लोग नेक्स कुस्टन नंबर 4 को देखते हैं कि बार बार कर रहा है क्या कुस्टन को समझना है तो पहले पढ़ लेते हैं समझ लेते हैं क्या कर रहा कि नंबर यानि कोई नंबर है तो हम सबसे पहले क्या किया है लेट दा नंबर भी एक्स अब क्या कर रहा है वैन एडेल टू इस हाफ जब उसमें उसके हाफ को जोड़ा गया वैन एडेल तो कोई जिसको जिस नंबर को उसके अपने ही हाफ में हम एड करेंगे तो क्या मिलेगा 72 मिलेगा ठीक है समझ गए कोशन अब आगे देखिए हम क्या बताएं अभी कि जभी एक सिंगल नंबर रहे दूसरा फ्रेक्शन में नंबर रहे तो सीधा किजिए इसको इससे कि लिए कर दिए कर दिए मंठिप्लाइ तो क्या होगा टू एक टू क्रॉस का सांइर पलश दीजिए एक्सागा इस टोटल का वाई कर दिए द्यट्वाइज एट्टू एक्वन्तू क्या हो गया 72 के लिए है अब हम आगे क्या करेंगे जिए डाजेते हैं ट्रॉस 2 x और एक्स कितना हो गया 3x 3x उसकाल टू 72 into 2 टू तो एक्सेंटीटीट टू इन टूटू बाइटेरी अब एक तो टू तोC3 तू जाश इक्षिस झाण और 345 तू लेगए कट गया क्या थो क्या निकला 24 आप हाफ कीजिए और दुनों को एड कीजिए यानि कि 48 और 48 का हाफ 48 का हाफ कितना होता है 24 तुजा 48 यानि 24 क्या होना चाहिए 72 तो आप एड करके देख लिए 48 और 24 को 8 4 12 5 2 6 7 आ गया देखिए तो इस तरह को समझना है और नमबर वेड़े तो जैसे पिछले सवाल में देखिए तो नमबर तो लेट तर नमबर भी नमबर भी एक्स मालेज़े कोई नमबर एक्स है अब क्या करा है कि ए नमबर एड़े टू यानि एक्स में एड़े किया गया क्या टू थार्ड यानि उस नमबर का टू यानि कि एक्स का टू थार्ड कितना तो टू एक्स भाई थी टू थार्ड ऑफ एक्स जोड़ा गाएगा और तब हमको क्या मिलता है तो क्या होगा तो फाइंड नमबर कौन सा होगा जिस नमबर में उसी के नमबर तू थार्ड को जो रहा गाएगा तो फिप्टी फाइगा तो चलिए हम आगे सौल करते हैं तो हमने अभी अभी बताया कि है वहार एक कुशन में आपको बताएगी जाभी देखिए एक सिंग अब यहां क्यों क्रोस सुप्टीप्लाइख ड़िया तो क्या हो जाएगा पाइगा पारी ऐफ किंद्टी फाइदा तो क्या निकल गया एक्स का वैलू क्या निकल गया 33 यानि 33 वो नंबर है जिसको 33 का टू थर्ड और 33 में इसी नंबर इसी का टू थर्ड जब हम एड़ कर गये तो हमारा निकल जाएगा 55 चलिए हम लोग नेक्स कुस्टन देखते हैं कुस्टन नबर 6 कुस्टन नंबर 5 देख रहे हम लोग इस कुस्टन को जड़ा ध्यान से समझेगा तो क्या कर रहा है यह नंबर वैल मल्टिप्लाइड बाइफोर पहले यहां हम लोग कवर कर लेते हैं लेट दा नंबर भी एक्स चलिए नहीं पता है तो नंबर एक्स माल लिए तो क्या करा है एक्स किसे मल्टिप्लाइड होगा फोर से फोर एक्स हो गया मल्टिप्लाइड बाइफोर मतलब फोर अब देखी सेकेंड स्टेटमेंट में देखी क्या कर रहा है इसी का दूसरा पाट अब क्या कर रहा है कि कोई नंबर तो है जो फोर से मल्टिप्लाइड हो रहा है अब क कोई दिकत नहीं क्या कहा रहा है एक सीड का मतलब क्या होता बढ़ना तो वह बढ़ा क्या इट इसल पड़ाय 45 यानि जितना वह नमबर है उससे कितना वह नमबर है उससे कितना बढ़ गया कि एक्सीड बढ़ा कितना बढ़ा तो इट से इसे तो इसे कितना हो गया तो माने कि वह नंबर एक्स है तो उससे कितना बढ़ गया 45 यहीं equation बनना है ध्यान दिजिएगा तो क्या करेंगे अब हम 4x को हम minus x को मिधर लिएगे क्या हो जाएगा minus x is equal to 45 इदर बच जाएगा तो 4x में से 3x गिया तो 3x 3x is equal to 45 x is equal to 45 by 3 15 3 45 x is equal to 15 यहीं समधना था इसी को समधना में जरूरी था इस question में कि आखिर हम जो लिए equation लिखेंगे equation बनाएंगे तो हम बनाएंगे कैसे ठीक है मेरे ख्याल से समध में आ गया होगा अगर नहीं भी समध में आ तो वीडियो पाउच करके एक बार फिट से डिपिट करके देख लेगे डेख लेंगे आप तो समझ भी आ जाएगा चलिए अब हम लोग question number 6 देखते हैं यह question number 6 ही था अब हम लोग question number 7 देखेंगे question number 7 हम लोग देखते हैं कि a number is as much greater than 21 as it is less than 71 than find the number यह question कह रहा है तो सबसे पहले हम करते ही आ रहा है let the number और भी एक्स एक्स माल लिए अब देखें थोड़ा सा हींट भी आपको दिया है बुक में दे दिया है तो क्या किया बुक में कि x-21 equal to 71 minus x किया अब समझे पहले संदेंस को समझे क्या कर रहा है कि a number is as much greater than 21 अगर मालिजे हम ऐसा कहें कि आपके पास मेरे से 10 रुपया ज्यादा है यहां क्या किया एक्स में 21 less कर दिया यानि 21 क्या कर ज्यादा है लेकिन वह अपने में 21 जो है सो अगर लेस कर देगा तो फिर भी कमी होगा तो इस तरह से यह इसका equation बना तो इसी equation को हम लोग क्या करेंगे इसको solve कर लेंगे solve क्या करेंगे इसको बैकेट से बाहर निकाल लेते है एक्स मैनस 21 इकर टो 71 मानस एक अब देखिए इसको इधर ले जाएंगे इसको इधर लेएंगे तो एक्स पलस एक्स हो जाएगा और 71 पलस 21 हो जाएगा तो एक्स पलस एक्स क्रूस टूआओ यानि एक्स का वैलू कितना निकाल गया 46 देखिए यह 46 एंसर होगा अब आए कुर्शन नम्बर 8 पर चलते हैं कुर्शन नम्बर 8 को देखते हैं कुर्शन नम्बर 8 को देखते हैं कुर्शन नम्बर 8 क्या रहा है कि 2 by 3rd of a number is less than the original number तो जैसा एड़े को सर्में कर रहें इसमें भी करेंगे लेट दा नम्बर भी एक्स अब ध्यान से सुनिए क्या कह रहा है कि अब क्या कह रहा है कि 2 by 3rd of a number अगर कोई number माले एक्सन लिया है तो 2 तो एक्स का 2 by 3rd of a number less than the original number by 10 तो पहले इसको समझे तो औरिजिनल नम्बर से कह रहा है कोसा नम्बर 8 हम लोग देख रहा है कि 2 by 3rd of a number यानि एक्स का 2 by 3rd तो 2 by 3 x हो जाएगा ठीक है अब क्या कह रहा है यह इक्वल होगा यानि कि less होगा छोटा होगा किस से less than the original तो औरिजिनल नम्बर क्या यह है एक्स और इससे कितना कितना कम होगा कि इसमें 20 क्या होगा कि कम होगा लेस कर देंगे साफ लिखा हुआ है कि less than the original नम्बर बाई 20 यहीं समझे इसलिए बहुत ज़रूरी है कि स्टेटमेंट को ध्यान से समझे और तब उसको लिखिए तभी हमारा equation बनेगा तभी हमारा equation बनेगा नहीं तो नहीं बनेगा तो नहीं होगा अब देखिए तो इससे हम कैसे लिखेंगे 2x by 3 लिखेंगे equal to x minus 20 अब हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर ज़रा देखिए अब देखिए कुछ नहीं करना है यहाँ पर हमको सीधा cross multiply कर देंगे क्या करेंगे cross multiply कर देंगे तो यह 2x इधर ही है तो 2x equal to 3 को इससे multiply करेंगे 3 into x minus 20 ऐसे लिख सकते हैं कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं तो क्या हो जाएगा यह देखिए आगे इससे solve करते हैं 3x से multiply करेंगे 3x फिर 3x 20 से multiply करेंगे 23 जा 60 क्लियर है अब x को x के साथ ले जाई है तो 2x इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा माइनस 3x is equal to minus 60 तो 2x में से 3x गया तो क्या बच्या क्येवल माइनस एक्स बचाई माइनस एक्स इसको टो 60 माइनस से माइनस कैंसल तो एक्स इसकल टो क्या निकल गया 60 तो वह नंबर क्या होगा 60 होगा थीक या इसका आपका कोश्ण नंबर 8 ओगया अभा मुझा नंबर 9 के रहें बड़ा ज़रूरी है बहुत ज़रूरी है कि आपको समझे क्या क्या करहा है नंबर इस टूपाइट टाइम्स another number a number is 2 by 5 times another number if their sum is 70 find the number अब देखिए तो जभी ए नमबर का नमबर दिया नहीं है तो let the number be x ठीक है यहां तक कोई दिकत नहीं अब देखिए ए नमबर is 2 by 5 times तो 2 by 5 times किसका? x का x का 2 by 5 times अब देखिए क्या कहा रहा another number दूसर नमबर से दूसर कोई नमबर है उससे अब क्या कहा रहा if there sum अगर उसका sum कितना होता है 70 यानि इसका और इसका क्या कहता if there sum is 70 तो find the number वो number कौन सा है ठीक है यहां तक अब देखिए अब हम क्या करेंगे इसको हम क्या लिख सकते है 2x 2x by 5 ज़ा ध्यान दीजेगा क्या लिखेंगे 2x by 5 चलिए इसे ऐसे नहीं बनाते हैं इसो थोड़ा और दूसे तरीके से बनाते हैं कि अगर हम 2x by 5 ठीक है हम x को क्या करते हैं क्या करें जबी देखिए यहां क्या को लें क्रॉस मल्टिप्लाइग क्रॉस मल्टिप्लाइग कर दीजी 2x इसका क्या जागा 5 इन्टू 70 माइनस धरी 70 माइनस x तो 2x इसका क्या करते हैं इस तरफ ले आते हैं तो 2x क्या लिखेंगे 2x देखिए क्या लिखेंगे यहां यहां हम लिखेंगे 2x अब इस माइनस अला टर्म है इसको भी इस तरफ ले आते हैं तो माइनस है तो पलस हो जाएगा पलस 5x is going to 350 तो 325 7x is going to 350 तो x is going to क्या हो जाएगा 350 by 7 यह एक्स का value कितना लिख लिखेंगे 50 तो वह number कौन सा है वह number 50 है इस तरह का question number 9 भी हो गया अब हम लोग question number 10 देखते हैं अब question number 10 देखते हैं question number 10 क्या रहा है कि two third of a number is greater than the one third of a number by 3 to find the number let the number be x हम number को क्या कर लिए x माल लिए हर एक question में करते आ रहे हैं अब नेकी question क्या कर रहा ध्यान सुनिएगा कि two third of a number तो number तो यह है तो इसका two third 2 by 3 x समझ में आ गया अब क्या कह रहा है of a number is greater than यानि कि यह बड़ा होगा कि से one third of a number यानि यह number तो यह ही है इसी number का one जो third होगा तो one by three x और कितने से by three by three और ती उसे हम जोड़ा होगा यह number तो एकदाम सिंपल है हम लोग देखते क्या करेंगे इसमें हां अब देखिए कुछ नहीं करना है जो मारा like term है यानि एक्स वाला टर्म यह भी है एक्स वाला टर्म यह भी है तो दूनों को हम एक साथ में कर लेंगे तो two by यहान लिख सकते इसको two x by three and यह जब इधार आएगा प्रॉस मल्टिप्लाइ कर दीजिया है तो क्या निकलेगा देखिए एक्स पर्टू three into three into three उसकान टू क्या निकल गया नाइन देख सकते हैं आपकर निकला नाइन तो वह नमबर क्या होगा नाइन होगा तो बहुत ज़रूरी ये है कि आप question को ध्यान से समझ के linear equation बनाना है जब linear equation बना लेंगे एक बाद अभी तक हमने जो भी question लिखा linear equation, linear equation, equation कब बनेगा जब उसमें equality की sign आएगी तो ऐसा कोई भी question नहीं आएगा जिसमें equality की sign नहीं आएगी यहीं आपको arrange करना है सही से ठीक है अब हमनों question number 11 देखते हैं question number 11 देखते हैं बहुत ही अच्छा question है क्या है देखिए कि the fifth part of a number when increased by five समझ में आ गया होगा जो किसी number का जो fifth part है फिफ्त आप मतलब one by five one by five तो जब यह solution लिखते हैं इसका लेट दार नमबर भी एक्स अब देखिए अब समझें क्या चाहरा है कि फिफ्ट पार्ट कि अगर हम सकेंड पार्ट कहते है तो one by two third part कहते है तो one by three इसी तरह fifth part कहला है तो क्या होगा one by five तो फिफ्ट पार्ट ऑफ ए नमबर तो यह नमबर कौन सा नमबर इसी का तो चली तो फिफ्ट पार्ट ऑफ ए नमबर तो किसका one by five five इसी का न इसी का one by five चली तो मैं increase by five जब यह increase होता है क्या बढ़ना five उसमें add होता है बढ़ता है तो क्या होता है वह equal five क्या लिखा है by five इसके इक्वाल होता है फॉर्थ पार्ट यानि one by four पार्ट किसका one by four तो जो नमबर है उसी का तो one by four एक्स और यह क्या करें decrease by five जिक्रीज मतलब घट रहां घटता है किसे फाइब से तो क्या दोनों equal हो जाता है तो इसी ही हमको solve गानता है तो देखी इस तरह से लिखा हुआ है तो इसको डेरेक एक्स एक्स बाइफ फॉर इक्वाल टू अब देखी यह माइनस माइनस है माइनस फाइब और यह भी जब उधर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा माइनस फाइब अब आईए अब देखी जब हम इसका लसी हम लेंगे तो लसी म कितना निकल जाएगा 254 24 x 4 525 X 935 QA हो जाएगा माइनस 5-5 5-10 कि अब सिधा क्रोश मॉल्टिक्लाइ कर दीज्ये 4x-5 5-a equal क्या हो जाएगा ट्वेंटी एंट्वेंटी को 10 से क्या किजिए चलिए 20 in to माइनस हम ऐसे लिए हैं आपकी सुर्विधार के लिए आगे आई यह तो फॉर एक्स और फाइब देखिए तो फाइब सब्सक्राइब तो माइनस एक्स इक्वल टुक्राइब क्यों कि यहां देखिए पोजेटिव इंटीजर निगेटिव इंटीजर तो समझना बड़ा आसान है दिखने में जब तक आप बनाएं नहीं है तब तक बहुत हार लगड़ा है लेकिन जब बनाएंगे तो एकदम हो जाएगा ठीक है अब हम नेक्स पॉस्टन देखते हैं कि फाइन तो कंसी क्यूटिव निच्राल नंबर हूज समी 63 तो कौन सा ऐसा लगातार कंसी क्यूटिव नंबर निच्राल नंबर होगा जिसको जोड़ने पर जिसको एड़ करने पर जिसका सम कितना होना चाहिए 63 होना चाहिए तो चलिए सबसे पहले नमबर हमको दिया नहीं है तो हम नमबर क्या करेंगे फाइल करेंगे तो let the number be X क्या करेंगे let the number तो होगा ही X होगा ही लेकिन इसमाँ कुछ जोड देंगे क्या जोड देंगे let the two consecutive number let the two consecutive number be तो एक को तो हम X मान सकते हैं एक पहला number X हो गया अग दूसरा लगातार दूसरा लगातार कब होगा जाब उसमें हम 1 हम एड कर देंगे लगातार नमबर कब होगा जब हम उसमें एड करेंगे तो पहला नमबर यह हो गया एक्स और दुसान नबर क्या हुग्या एक्स प्लास वान इक अफिस्टी थिर तो यह उलकिंद मिलेवर्य देनों पाई सद Biz्कालिंग में आदर दर्भी लिए तो reflects अगया आधर क्यां अब ही जोए मैने यह वाइन सब्ऑसक्राइब 52 962 नेन ऐसका गद शीटाइब 2 2 3 6 2 1 2 x 2 2 x क्या निकल गया 31 यानि X निकल गया पहला नमबर आपका निकल गया 31 अब दूसरा नमबर क्या क्या रहा है X प्लस 2 यान 31 प्लस तो X is equal to 31 and X plus 1 is going to 31 plus 1 क्या निकल गया X plus 2 यानि 32 अब देख लिए पहला नमबर निकला क्या और दूसरा नमबर क्या हो गया इस दोनों को एड कर दीजिए तो 30 30 60 2 or 1 3 ठीक है और दुसरे पार्ट में इसको इसका हां सब्सक्राइब करके हम बताते हैं तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट करके ज़रूर बताएं अपने दोस्तों को मिश्यर करें अगर आभी तक सब्सक्राइब नहीं कि हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्द से जल्द हमारे चैन में ताप्ता के लिए, गुट बाइ